नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। कन्या राशि वालों, मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि 26 अप्रैल से राजा जैसे ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा। दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से अब आपके जीवन में अनेकों प्रकार की बड़ी-बड़ी खुशखबरी और बड़ी सफलताएँ मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से अब आपके जीवन में कुछ ऐसे बड़े चमत्कार होंगे, कुछ ऐसी बड़ी बातें होंगी जिससे कि अब आपके जीवन में कुछ नया बदलाव देखने को मिलेगा, जिससे कि अब आपका जीवन ही बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, वो बड़ी खुशखबरी कौन-कौन सी है, इसलिए आप लोग कन्या राशि के जातकों इस वीडियो के अंत तक अवश्य बने रहें और इस वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी इस वीडियो को मिस ना करें, क्योंकि यह वीडियो कन्या राशि के जातकों के लिए बहुत ही खास रहने वाली है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि 26 अप्रैल के बाद आपके ऊपर माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद कैसे रहेगा। दोस्तों, आजकल के इस महँगाई भरे दौर में कौन नहीं चाहता कि उसके पास धन की कमी हो। हर किसी की चाहत होती है कि उसके पास सभी इच्छाएँ पूरी करने के लिए ढेर सारा धन हो, और जब ढेर सारा धन होगा तो ऐसो आराम की ज़िंदगी भी होगी। यदि बहुत सारा नहीं तो कम से कम इतना धन हो कि वह अपना गुजारा कर सके। आज लोगों की ज़िंदगी में अगर रुपया पैसा नहीं है तो घर के बुरे हालात हो जाते हैं, उन्हें गरीबी का मुंह देखना पड़ता है। और आपके पास धन है तो हर क्षेत्र में कामयाबी मिलती है, तरक्की मिलती है, खुशियाँ छाई रहती है और आपके सारे बिगड़े हुए काम भी बनने लगते हैं। धन पाने के लिए लोग कड़ी मेहनत करते हैं। कुछ लोग छल कपट के द्वारा जल्द से जल्द धन कमाने की कोशिश करते हैं, लेकिन अमूमन लोगों की यही शिकायत होती है कि धन उनके पास आता है और जल्द चला भी जाता है। इसलिए कहा जाता है कि धन सदैव ईमानदारी से कमाना चाहिए, क्योंकि वही धन हमारे सही काम आता है। दोस्तों, देवी लक्ष्मी जी को धन की देवी कहा जाता है और कहा जाता है कि इनकी कृपा जिसके ऊपर हो जाए उसका जीवन खुशियों से भर जाता है। ये बात तो हम सभी जानते हैं, कन्या राशि के जातकों की इस दुनिया में सभी का भाग्य एक बराबर नहीं होता। किसी की अमीरी और गरीबी उसकी मेहनत पर निर्भर करती है। अगर कोई गरीब पैदा हुआ तो वह अपनी मेहनत से अमीर बन सकता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो चाहे अमीर हो या फिर गरीब, उनके अंदर धन कमाने की चाहत बाकी से अधिक होती है। ऐसे में हमारे ग्रह नक्षत्रों में कोई भी परिवर्तन होता है तो उसका असर कुछ राशियों पर सकारात्मक तो कुछ राशियों पर नकारात्मक पड़ता है। दोस्तों, आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक अब ऐसा महादुर्लभ शुभ संयोग 26 अप्रैल से बन रहा है, क्योंकि दोस्तों 26 अप्रैल को वरुथिनी एकादशी का पर्व यानी है, यानी कि भगवान विष्णु जी की सबसे प्रिय तिथि, माता लक्ष्मी जी को सबसे प्रिय दिन यानी कि वरुथिनी एकादशी भी है 26 अप्रैल को। और इसी दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। इसी कारण से माता लक्ष्मी जी अब कन्या राशि के जातकों के ऊपर मेहरबान होने वाली हैं। दोस्तों, 26 अप्रैल को बहुत ही दुर्लभ शुभ संयोग बन रहा है, इसीलिए माता लक्ष्मी जी मेहरबान होने वाली हैं कन्या राशि के जातकों के ऊपर। अब इनकी सारी मनोकामनाएँ पूर्ण करने वाली है।
माता लक्ष्मी कृपा से इन लोगों की किस्मत अब सातवें आसमान पर रहेगी और किस्मत बदलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इनके घर में अब माता लक्ष्मी जी पधारने वाली हैं। इनके घर में माता लक्ष्मी कदम पड़ने वाले हैं। अब इनके जीवन में अनेक प्रकार की खुशियाँ प्राप्त होंगी, अनेक प्रकार से लाभ देखने को मिलेगा। माता लक्ष्मी का आशीर्वाद अब इन्हें प्राप्त होगा। 26 अप्रैल से अब इनके जीवन में नया बदलाव देखने को मिलेगा। अब इनका मानसिक रूप से धार्मिक भावनाओं का उदय होगा। इनके लिए यह बहुत ही शुभ संयोग है। प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी। कई जगहों से विशेष धन का लाभ होता चला जाएगा। अनेक जगहों से धन का लाभ होगा। धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी। ज़मीन प्रॉपर्टी का लाभ देखने को मिलेगा। अचानक धन का लाभ होगा। हर जगह आपको कामयाबी प्राप्त होगी। बता दें कन्या राशि जातकों की माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि 26 अप्रैल से बन रही है, यानी कि इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। व्यापार पर तेज़ी आएगी और नौकरी लगने की संभावना बन रही है। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा, यानी जो कार्य आपके अटके हुए थे, रुके हुए थे, वो कार्य आसानी से पूरे हो जाएँगे। जीवन में उपलब्धियाँ कदम चूमेगी, हर प्रकार की संभावनाएँ आपके पक्ष में आएँगी। अब आप अनेकों जगहों से धन का लाभ कमा पाएँगे। इसमें प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी और लव लाइफ आपकी बहुत अच्छी रहने वाली है। लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ खूबसूरत वक्त बिताने का मौका मिलेगा। हर जगह आपको कामयाबी प्राप्त होगी। जीवन में चली आ रही परेशानियाँ आपकी दूर होने वाली है। हर क्षेत्र में तरक्की प्राप्त होगी, यानी कि अब आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। अब माता लक्ष्मी कृपा से कन्या राशि को आप 26 अप्रैल से अब आपके जीवन में बड़ा बदलाव होगा। राजा जैसे ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा। राजा जैसे सुख सुविधाएँ प्राप्त करेंगे, यानी कि गाड़ी वाहन की प्राप्ति करेंगे, गाड़ी वाहन की खरीदारी कर सकते हैं। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होता चला जाएगा, यानी कि इसमें जो भी कार्य करेंगे, जो भी निर्णय लेंगे, वो आपका सही साबित होगा। हर क्षेत्रों में आपको विशेष उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी। नए कार्यों में विशेष लाभ देखने को मिलेगा। इसमें आप धार्मिक कार्यों में रुचि ले सकते हैं, विदेश की यात्राएँ कर सकते हैं, विदेशी कंपनी से लाभ होगा। विदेश में अगर कोई काम चल रहा है तो विशेषकर लाभ देखने को मिलेगा। हर क्षेत्र में आपको संपत्ति और धन दौलत की प्राप्ति होगी। माता लक्ष्मी जी आप पर मेहरबान रहेंगी। कन्या राशि के को इसलिए तो कहा कि मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि 26 अप्रैल से राजा जैसी ज़िंदगी जीने का अवसर मिलने वाला है। 26 अप्रैल से कन्या राशि को अब आपके जीवन में नया बदलाव देखने को मिलेगा। हर क्षेत्र में कामयाबी प्राप्त होगी और इसमें आपकी सफलता कदम चूमेगी, भाग्य साथ में आसमान पर रहेगा। जो भी कार्य करेंगे, अधूरे कार्यों को पूरा करने का प्रयास करेंगे, हर क्षेत्र में विशेष उपलब्धियाँ प्राप्त हो जाएँगी। धन दौलत के मामले में आप काफ़ी लकी रहने वाले हैं। अनेक जगहों से आपको लाभ देखने को मिलेगा। बता दें कि पार्टनर में कोई कारोबार चल रहा है तो पार्टनर में विशेष लाभ होगा। बता दें कि इसमें आपकी लॉटरी लग सकती है। लॉटरी सट्टा के अलावा धन संपत्ति में वृद्धि होगी। ज़मीन प्रॉपर्टी की खरीदारी कर सकते हैं। समाज में मान सम्मान की वृद्धि होगी। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। साथ ही साथ आप पुरानी पेंडिंग कामों को पूरा करने का प्रयास करेंगे। माता लक्ष्मी कृपा से अब आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे।
आपका वैवाहिक जीवन काफ़ी सुखमय रहेगा। माता लक्ष्मी कृपा से संतान प्राप्ति के प्रबल योग बन रहे हैं। संतान की चाहत पूरी होगी, संतान की इच्छाएँ पूरी होंगी। हर मनोकामना आपकी पूरी होने वाली है। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा, यानी कि इसमें बेशुमार धन दौलत अर्जित करते नज़र आएँगे। भाग्य आपका बहुत तेज़ी से बढ़ेगा, बुलंदियों पर रहेगा, किस्मत के तारे चमकेंगे, बंद किस्मत के ताले खुलेंगे, यानी कि इसमें आप कामयाबी के शिखर पर रहने वाले हैं। कन्या राशि को माँ भगवती लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि आपके ऊपर रहेगी तो राजाओं जैसे सुख सुविधाएँ प्राप्त करेंगे। गाड़ी वाहन से साथ साथ आप इसमें अपने शिक्षा के क्षेत्र में सुधार करेंगे। शिक्षा के क्षेत्र में आपको वृद्धि देखने को मिलेगी। साथ ही साथ बता दें कि इसमें आप बड़े संस्था में दाखिला ले सकते हैं और आप इसमें कोई महत्वपूर्ण निर्णय और डिसीज़न लेने में कामयाबी हासिल करेंगे। माता लक्ष्मी कृपा से अब आपको ऊपर धन संपत्ति की बौछार करेंगी माता लक्ष्मी जी। चारों दिशाओं से आपकी ख्याति बढ़ेगी, मान सम्मान में वृद्धि होगी, अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा, व्यापार में तेज़ी देखने को मिलेगी। बता दें कि अब आप बहुत ही भाग्यशाली रहने वाले हैं, बहुत ही खुशकिस्मत रहने वाले हैं, जो कि आपके ऊपर माता लक्ष्मी जी मेहरबान होने वाली हैं और आपको हर क्षेत्र में कामयाबी दिलाने वाली हैं। प्रेम संबंधों में मधुरता और प्रगाढ़ता आएगी, साथ ही स्वास्थ्य उत्तम रहेगा और समाज में मान सम्मान और ख्याति बढ़ेगी, राजनीति में लाभ होगा। इसीलिए कहा है कि दोस्तों, कन्या राशि के जातकों मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि 26 अप्रैल से राजा जैसी ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखेगा जय माँ लक्ष्मी। साथी वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।